Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों आप snapchat का password kaise change kar sakte hain। दोस्तों आप snapchat में जो पासवर्ड लगाए हुए हैं उस पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लीजिए। तो दोस्तों snapchat का password को चेंज करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको snapchat ऐप को ओपन कर लेना है और ओपन करते ही दोस्तों आप लोग को इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो दोस्तों आप लोग को लेफ्ट साइड में ऊपर में एक, एक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आप लोग को इस अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही दोस्तों आप लोग को यहाँ पे अकाउंट शो होगा। और दोस्तों आप लोग को यहाँ पे राइट साइड में एक सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आप लोग को इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। तो पासवर्ड को चेंज करने के लिए दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा पासपोर्ट। दोस्तों आप लोग को इस पासपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो से to set a new passport please enter your current passport. आपने snapchat अकाउंट बनाया होगा, आईडी बनाया होगा, उस समय आपने एक पासपोर्ट को यहाँ पे डाला होगा। तो दोस्तों आप लोग को उस पासपोर्ट को यहाँ पे डाल देना है। तो दोस्तों हम यहाँ पे उस पासपोर्ट को यहाँ पे हम डाल देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने पासपोर्ट को यहाँ पे डाल रहा हूँ। और दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने पासपोर्ट को यहाँ पे डाल दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोग को नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। तो दोस्तों आप लोग को कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आप लोग को शो कर रहा होगा न्यू पासपोर्ट। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग का snapchat का यहाँ पे न्यू पासपोर्ट डालना है। आपने नया पासपोर्ट बनाया हो बनाएंगे उस पासपोर्ट को यहाँ पे डालना है। तो आपको पासपोर्ट कम से कम एट, एट डिजिट का पासपोर्ट, आठ अंकों का पासपोर्ट कम से कम बनाना है। और दोस्तों आप लोग को न्यू पासपोर्ट यहाँ पे बना लेना है और कंफर्म पासपोर्ट उसी पासपोर्ट को यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम न्यू पासपोर्ट यहाँ से बना लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैं पासपोर्ट को यहाँ पे बना रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने पासपोर्ट यहाँ पे डाल दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे कंफर्म पासपोर्ट, तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को इसी न्यू पासपोर्ट को आप लोग को इसमें यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम पासपोर्ट को डाल देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने पासपोर्ट को डाल दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोग को नीचे में एक सेव का आइकन दिखेगा, सेव का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आप लोग को सेव पे क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ से दोस्तों देख सकते हो your password has been updated. दोस्तों आपका snapchat का password यहाँ से अपडेट हो चुका हुआ है, आपका पासवर्ड यहाँ से चेंज हो चुका हुआ है। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से आप अपने snapchat का password को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।